सिद्धू मूसेवाला, मनकीरत औलख और अब यो यो हनी सिंह। हाल ही में हनी सिंह को थ्रेटन किया गया है, जिसमें उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई थी। हनी सिंह के माने तो उन्हें एक इंटरनेशनल कॉल आता है, जिसमें उन्हें कहा जाता है कि कुछ रकम मांगी जाती है, कुछ डिमांड की जाती है, जिसे पूरा ना करने पर हनी सिंह को बोला जाता है कि आपको मौत के घाट उतार दिया जाएगा। इस बात से हनी सिंह और उनका परिवार पूरे सदमे में है, जिसे लेकर बात की गंभीरता को लेकर वो दिल्ली पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज कराते हैं। जिसके बाद हनी सिंह बताते हैं कि उन्हें गोल्डी बरार द्वारा धमकी दी गई थी। ये कॉल उन्हें इंटरनेशनल कॉल था, जिसमें उन्हें बताया गया था कि अगर वो कुछ डिमांड है, अगर वो पूरी नहीं करते हैं तो इसका हाशिया उन बहुत ही गलत होगा और बहुत ही बुरा होगा। आपको बता दें, हनी सिंह ने आगे ये भी बताया कि उन्हें कुछ वॉइस नोट्स भी भेजे गए हैं, जिसमें गोल्डी बरार का नाम लिया जा रहा है और कुछ चीज़ें डिमांड की गई है जिसे पूरा ना करने पर उनके साथ कुछ गलत हो सकता है, ये थ्रेटन किया गया है। ये ऐसा पहली बार नहीं है जब किसी सिंगर को निशाना साधा गया है। इसके पहले भी मनकीरत औलख यानी पंजाबी सिंगर है, उन्हें भी थ्रेटन किया गया था कि अगर ये चीज़ें हैं, डिमांड की गई है, अगर आप पूरा नहीं करते हैं तो इस इसके बदले में आपकी जान जा सकती है। जिसके बाद मनकीरत औलख पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं और इसकी शिकायत दर्ज करवाते हैं। इसके पहले भी सिद्धू मूसेवाले केस में भी सेम चीज़ें हमने देखी थी, जिसमें सिद्धू मूसेवाले को भी बोला गया था, थ्रेटन किया गया था और वसूली की वसूली और रंगदारी की गई थी, जिसे पूरा ना करने पर सिद्धू मूसेवाले को भी सेम चीज़ें कही गई थी कि अगर आपने पूरी नहीं की तो आपको मौत के घाट उतार दिया जाएगा। तो ये लगातार गैंगस्टर्स का चलन है कि वो एक के बाद एक सिंगर्स को निशाना साध रहे हैं और उनसे वसूली की डिमांड करते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि पंजाब की जो म्यूज़िक इंडस्ट्री है वो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी कमाई उनमें अच्छा है, जिसकी वजह से ये इजी मनी के लिए टारगेट कर देते हैं और वहाँ से वसूली यानी मोटी रकम वसूलना चाहते हैं, जो इन गैंगस्टर्स के लिए ईजी भी हो जाता है। तो ऐसे में ज़रूरी है पुलिस को ऐसे लोगों को गिरफ्त करना। हालांकि गोल्डी बरार अभी भी फरार चल रहा है, इंटरनेशनल पुलिस भी उसकी तलाश कर रही है, यहाँ तक कि एनआईए और भारत की भी कई जांच एजेंसियां लगातार जुटी है। पहले ऐसे खबर आई थी कि वो कनाडा में छिपा हुआ है, जिसके बाद खबर आई कि वो अमेरिका में छुपा हुआ है, लेकिन फिर भी वो गिरफ्त से काफ़ी दूर है। अभी भी पुलिस की गिरफ्त में वो गोल्डी बरार नहीं आ सका है। ऐसे में एक के बाद एक लगातार वो थ्रेटन करना, सोशल मीडिया पर आकर पोस्ट पोस्ट साझा करना, जिसमें मौत के मौत के घाट उतारने को सही ठहराना या किसी हत्या को सही ठहराना और हत्या की जिम्मेदारी लेना, ये एक चलन बन गया है गोल्डी बरार की माने तो। वैसे भी गोल्डी बरार को हमने देखा कि हाल फिलहाल में उसने एक टिल्लू ताजपुरिया की हत्या हुई थी, जिसमें भी उसने भी जिम्मेदारी ली थी कि ये उसके गैंग ने कराया था। इसके पहले सिद्धू मूसेवाले केस को भी उसने कहा था कि इस हत्याकांड को हमने अंजाम दिया है, इसका बदला विक्की मिद्दू खेड़ा विक्की मिद्दू खेड़ा की हत्या का बदला हमने सिद्धू मूसेवाला को मार के लिया था।